आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone तो देखिएगा हमारा आज का प्रश्न है, नीचे दिए गए शब्दों में से किसकी वर्तनी शुद्ध है? तो देखिएगा नीचे हमें चार विकल्प दिए गए हैं तो हमें बताना है यहाँ पर हमारा कौन सा विकल्प सही हो जाएगा। तो देखिए जो वर्तनी होती है, इसकी परिभाषा क्या होती है? किसी शब्द में, किसी किसी शब्द में, किसी शब्द में आए हुए अक्षरों को, आए हुए अक्षरों को अक्षरों को अक्षरों को मात्राओं सहित, मात्राओं मात्राओं सहित कहने या कहने या या लिखने की रीति को, कहने या लिखने की, या लिखने की रीति को, लिखने की रीति को वर्तनी या अक्षरी कहते हैं। इसे हम अक्षरी भी कहते हैं कि रीति को वर्तनी कहते हैं। तो देखिए जो वर्तनी होती है वो शुद्ध भी होती है और अशुद्ध भी होती है। जिनका उच्चारण अशुद्ध होता है उनके लिए वर्तनी अशुद्ध होती है और जिनका उच्चारण शुद्ध होता है तो वर्तनी भी शुद्ध होगी। तो देखिए पहला दिया हुआ है जापति जापति। तो ये कैसा शब्द है? अशुद्ध शब्द है। इसका जो शुद्ध शब्द होगा क्या होगा? जपती। क्या होगा? जपती। अब दूसरा देखिए पूजनीय। क्या लिखा है? पूजनीय। पूजनीय। तो देखिएगा जो ये पूजनीय है पूजनीय है, ये भी एक कैसा शब्द है? ये भी एक अशुद्ध शब्द है। तो इसका जो शुद्ध शब्द होगा वो होगा पूजनीय। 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 अब तीसरा देखिए, तीसरा क्या है? अंतर ध्यान। तो देखिएगा अंतर ध्यान में ये अंतर ध्यान भी कैसा शब्द है? अशुद्ध शब्द है। इसका जो शुद्ध शब्द होगा अंतर ध्यान का, अंतर ध्यान जो इसमें तीसरा विकल्प दिया हुआ है, ये भी एक अशुद्ध शब्द है। तो इसका शुद्ध शब्द होगा अंतर ध्यान। क्या होगा? अंतर ध्यान। अंतर ध्यान। तो देखिए ये तीनों ही हमारे कैसे दिए हुए हैं? ये हमें अशुद्ध शब्द दिए हुए हैं, अशुद्ध शब्द दिए हुए हैं। चौथा देखिए अभ्यारण्य, ये बिल्कुल शुद्ध शब्द है। ये इसका जो अशुद्ध शब्द होगा अभ्यारण्य का, वो क्या होता है? वो कुछ इस तरह से बनाते हैं, अभ्यारण्य। तो ये जो अभ्यारण्य बनाते हैं ये क्या होता है? ये होता है अशुद्ध शब्द। और जो शुद्ध होता है इसका शुद्ध होता है ये अभ्यारण्य।
तो देखिएगा, इन्होंने चौथे विकल्प में शुद्ध शब्द हमें दिया हुआ है, यही आपको उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।